हलो फ्रेंट्स मैं हूँ मेखा और आप सभी का स्वागत है ट्वीन्सपीवीममा.com चैनल पर अधम बात करेंगे कि हमें प्रेग्नेंसी में भूब कम या जादा क्यों लगती है क्या इसका कनेक्शन लड़का या लड़की से भी है और लास्ट में मैं आपके साथ अपना एक आते हैं और यह सब चैनल होते हैं हार्मोनल चैन्जिश के बजए से जैसे जी मिद्लाना महग लगना चक्कर आना कमजोरी लगना और थकान सी महसूस होना कुछ कुछ खटा खाने का मन करना, कभी कुछ मीटा खाने का मन करना, तो कभी कुछ भी ना खाने का मन करना, तो ये बहुत सारे cases में होता है, और ये जरूरी नहीं है, ये सारे जो symptoms हैं, वो हर किसी महिला के उपर लागू हो, तो देखिए, प्रेग्नेंसी के starting में बहुत जादा morning sickness की समस्या रहती है, तो जब morning sickness होती है, तो बैसे भी कुछ खाने का मन नहीं करता है, तो 80% महिलाओं को जो है भूँ कम लगती है, फर्स्ट रेमिस्टेन में, क्योंकि कभी कभी कुछ महिलाओं के साथ क्या होता है, कि वो जैसे ही परंती उल्टी हो जाती है, उसको तो इतनी जादा प्राब्लम होती है, कि वो अगर पानी भी पे लेती है, तो तुरंती पलट जाता है, तो जिस बज़ए सो उनका ना मुह बहुत जादा कड़वा रहने लगता है, और अंदर से बिलकुल भी इच्छा नहीं होती है, और यह जो समस्या रहती है, वो जादा तर एक से लेके तीन महने तक रहती है, सबसे जादा, और जैसे हमारी दूसरी दिमाही लगती है, जैसे हमारा पांचवा मेना इस्टार्ड हो जाता है, वैसे ही यह जो समस्या है, महग लगना या कुछ खाने का मन ना करना, इरे दिरे अ अपने आप खतम होने लगती है और जैसे हमारा फाइब मंद से क्या होता है कि बेबी का ग्रोध होता है वो बहुत ही टेजी से होता है तो जिस वज़े से बहुत सारे पोशक तत्यों की जरूद पढ़ती है तो हमें भूग जो है अच्छे से लगना इस्टार्ड हो जाती है और जी वगरा भी नहीं मिचलाता है तो और अंदर से ही खाने की इच्छा होने लगती है अंदर से बॉड़ी जो है बहुत जारा डेमांड करना स्टार्ड कर देती है क्योंकि प्रेगनेंट महिला को प्रेगनेंसी में थोड़ी जादा ही कैलोरी की जरूद पढ़ती है ता अराम से बाद में अच्छे से खा लेती है उनको अच्छे से भूग भी लगती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है अगर आपको प्रेगनेंसी की पहली तिवाई में समस्या है जी घबडाने की चक्कर आने की या मन ना करने की तो आप जो है उस समें जादा से जादा से सेवन करें जैसे दूद पीएं और जूस पीएं जादा से जादा ताचे फल खाएं और आप जो है एक ग्लास पानी में नीबू टाल के पीएं यह आपको बहुत फाइदा करेगा मौर्निंग सिकनेस में और आपका डाइजेशन भी अच्छा करेगा और आपको जादा से ज जरूर मिलना चाहिए क्योंकि अगर आप कुछ नहीं खाएंगी बच्चे के अंदर भी पोशेक तत्यों की कमी हो जाएगी प्लस आपकी बॉड़ी में बहुत जादा बीकनेस लगेगी बहुत जादा चक्कर आएंगे प्लस आपके सूजन भी आ सकती है पूरी बोड़ी मे तो आप इस बात कर जरूर ध्यान रखें। तोड़ा आठ से दस गिलास जादा से जादा पानी पीए जादा से जादा तरल चीजों का सेवन करें इस से आपको थोड़ा भूग कम लगेगी और आपको जो ओबर वेट होता है वो भी कम गेन होगा क्योंकि अगर आप स्टार्डिंग से ही बहुत जादा खाती है तो स्टा जाद हो जाएगी एक से दो घंटे बाद भूग लगेगी तो आप जरूर खाए क्योंकि क्या होता है कि बेभी हमारा जैसे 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 ग्रो करता है जैसे जैसे इसका वेट बढ़ता है तो जो है पोशकत्तों की कमी होने लगती है जिससे बोड़ी बहुत जादा कि आपको जो वेट है वो ओवर गेन नहीं होगा आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना है और आपको अपनी भूग बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करनी है और इस्टार्डिंग से लेके 9 मन तक आपको थोड़ा सा बैलेंस बना के ही खाना है ताकि आपको ओवर वेट गेन न कोई समस्या नहीं थी और बेबी बॉई के ए मिश्टाडिंग में बॉर्णिंग सिहने की समस्या थी बहुत जादा नहीं थी तोड़ी थी और महग गयरा भी लगती थी हूँई और जिस अच्छे से भी खा पा रही थी तो मैं बस आपको यही समझाना चाहती हूँ कि भूख का कम या जादा लगना लड़का या लड़की से कोई भी संबंद रही रखता है बल्कि यह जो भी समस्या होती है वो होती है हर्मोनल चेंजिस की बज़े से क्योंकि सीधी सी बाते अगर हमें महत नहीं लगती है और हमारा जीब अगरा भी नहीं मिचलाता है तो पिर आराम से भूख लगेगी और हम आराम से खा सकेंगे और अगर आपको मेरा यह वीडियो पासंद आए तो प्लीज इसको लायक करें ज़ार ज़ार करें और सबस्क्राइब करने के साथ साथ बैल application सबसे बहले आपके mobile पे आए so thank you friends, बिलते हैं अगले वीडियो में